जोको संख्याओं को किस तरह से जोडते हैं उसका जोडना सिखाएंगे गुद आफ्टर नून क्लास से डाउन जोडना शब्द सुना है क्या मतलब होता है जोडना किसको जोडना बस खाली नंबर को जोडना और ट्रेन पर बैठे हो कितने लोग बैठे हैं अच्छा ट्रेन के सबसे आगे क्या होता है इंजन इंजन क्या अकेला जा सकता है और डिब्बे अकेले जा सकते नहीं क्योँ बिना इंजन के डिब्बे नहीं चल सकते ना तो जिस तरह से एक ट्रेन में सब डब्बे जुड़े होते हैं जनके एक के पीछे एक तो वो एक एक डब्बा करके जुड़ता रहता है न सबसे पहले इंजन होता है उसके बाद उसके पीछे एक डबा उसके बाद एक डबा फिर इस तरह से करके कई डब्बे होते है और सब डब्बे जब मिल जाते हैं तो एक बड़ी क्या बन जाती है ट्रेन बन जाती है ठीक है? तो कर दो ये क्या है ये क्या है इंजन और ये क्या है इसके डिब्बे हैं ये सब अलग-अलग है ठीक है अलग-अलग दिख रहे हैं ना तो अगर अलग-अलग ये डिब्बे होंगे तो आगे ट्रेन नहीं बढ़ सकती है ना तो इन सब को मिलाने के लिए क्या करें इसको हम चेन से जोडते हैं इन डबों को हम क्या करते हैं चेन से जोड देते हैं तब ये एक बड़ी ट्रेन बन जाती है तो इसको हम कहते हैं जोडना क्या कहते हैं जोडना जब हमने इसमें डबे जोडे तभी तो ये एक बड़ी सी ट्रेन बन गई है ना बन गई न उसी तरह से हम संख्याओं को भी जोडते हैं संख्याओं को भी जोडते हैं ठीक है अच्छा ये बताईए कि आप लोग गेम्स खेलते हैं गेम्स खेलते हैं दीदी आपको कौन सा गेम खिलाती है सर्कल बनाते हैं कैसे बनाते हैं सर्कल जरा हमें बताईए आके कैसे बनाते हैं सर्कल अगर हम हाँ छोड़ देंगे तो सर्कल बनेगा हम लोग पहले एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं फिर हम सर्कल बनाते हैं फिर गोल धारा बनाते हैं ठीक है तो हमने एक दूसरे से हम जुड़ते गए एक बच्चे के साथ हम दूसरा बच्चा जुड़ा फिर तीसरा जुड़ा फिर चौथा जुड़ा फिर पांचवा फिर छटा और फिर साथवा और आठवा इस तरह से करके जब हम एक एक करके जब जुड़ते जाते हैं तो वो चीज फिर बड़ा सा एक क्या बन जाता है गो ये बताईए कि ये क्या चीज़ है फूल नहीं फूल येस क्या है फूल ये कितने फूल है यहाँ पे एक फूल है एक फूल और मिल गया हमारे पास तो ये कितने हो गए दो कितने हो गए दो कैसे अब हम इनको मिलाएंगे कैसे तो उसके लिए ये जोड का चिन होता है ये क्या है चिन ये किस चीज़ का चिन है जोड का एक ये फूल है और एक ये फूल है जब ये दोनों फूल हम एक जगा एक खटा रखेंगे तो ये कितने फूल हमारे पास हो जाएंगे दो फूल ठीक है ठीक है कोई भी चित्र बना के और बताईए कि कैसे आपने जोड सीखा ये क्या चीज़ है हिंदी में बताईए क्या है ये फूल कितने हैं फूल याँ आप एक आप कुछ भी बना सकते हो ज़रूरी नियुत है आपने फूलगा सीखा तो आप फूलल बनाईए अप कुछ भी बना सकते हो ठीक है यहां पर यह कितने फूल है एक कितने फूल है ठीक है अब दोनों को एक खटा किया तो हमारे पास कितने फूल होगे दो यह क्या चीज है हिंदी में इसको क्या कहते है हिंदी में इसको क्या कहते है गेंद यह कितनी गेंद है दो यहां पर कितनी है कितनी है ठीक है कुल गेंद हमारे पास कितनी हो गई कितनी गेंद हो गई ठीक है नेक्स्ट और कौन करेगा अरुक साथ यह क्या चीज है ट्री को हिंदी में क्या कहते है पेड पेड किस रंग का होता है यह कितने यहां पर पेड है दो और यहां पर तो जब हम सबको मिलाएंगे तो कितने हो जाएंगे हमारे पास कुल पेड कितने हो जाएंगे कैसे किंती करेंगे ए दो पी साथ ठीक है बेटर सीधा रखते हैं चाँ तेडा नहीं करते हैं चलिए गुड वो विलकम कौन आएगा यह क्या चीज़ है स्टार स्टार को हिंदी में क्या कहते हैं सितारा क्या कहते हैं सितारा सितारा हंटी पक्ती भी बना सकते हैं यह चित्रों का जोड है ना इस पे आप कुछ भी बना सकते हैं यहाँ पे कितने सितारे हैं ती गिन यह एक दो ती और यहाँ पे एक तो कुल हमारे पास कितने होगे चार कितने सितारे होगे चार कितने होगे सितारे चार एक दो ती चार चार अब कौन करेगा अब इदर यह कितना है एक एक यह क्या है एक घर है और यहाँ पे दो तो कुल यहाँ पे कितने घर है ती गिन्ती जाओ एक दो ती चार है ती कितने हैं सिर्फ तीन है ठीक है एक दो तीन तो हम यहाँ पर भी तीनी बनाएंगे एक दो तीन तो आप लोगों ने चित्रों से जोड़ दे सीखा किस तरह से चित्रों से हम जोड़ना सीखते है तो बच्चों आप घर से आप जोड़ जो चित्रों का जोड़ हमने सीखाया है वो आप करके लाएंगे ठीक है कॉपी में अपनी ठीक है रफ कॉपी में थेंक यू